पुलेकर अमेरिका में बहुत बड़ा फैसला हो सकता है इसराइल के प्रदान मंत्री बन्यामिन नेतनियाहू इस वक्त अमेरिका में है और उनकी मुलाकात अमेरिका के रास्पती जो बाइडन से होने वाली है लेकिन इस बीच यमन के यूथी विद्रोहियों ने ऐसा प्लान बनाया है जिसके बाग इसराइली सेना के हैट क्वार्टर में एलाम बचने लगा है देखिए इसी पर स्पेशल रिपोर्ट जब नेतन याहू बाइडन के मुलाकात और अमेरिकी कॉंग्रेस में संबोधन को लेकर पूरी दुनिया इसराइल की चर्चा कर रही है तब इसराइल के दुश्मान एक बहुत बड़े हमले की तैयारी कर रहे हैं यह हमला भी कुछ ऐसे ही हो सकता है 19 जुलाई शुक्रवार का देन खुलने वाला था कि रात तीन बजए यह ड्रोन समंदर की तरफ से तेल अभी में दाखिल होता है और कुछ ही सेकंड बाद एक बार फिर देखी वो ड्रोन अटाक जिससे इसराइल बच नहीं सका अब ऐसे ही कई हमले इसराइल के तेल के कुओं और गैस फील्ड पर करने की तैयारी हो रही है भूमद्य सागर में इसराइल के कई तेल और गैस के भंडार है और यहां उसके ओयल रिग्स पर ड्रोन अटाक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन कोर्स का नया टागेट बन सकते हैं इन पर हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा ओयल रिग्स पर हमले का मतलब है कि इसराइल की एनरजी इंडास्ट्री की तबाही भुमदे सागर में इसराइल की तमा लिभ्याथान और करीश गैस फील्ड है यहां इसराइल हर साल 21 अरब क्योंपे एक मीटर गैस का उत्पादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाते है ऐसे में नितन याहू के बेचैनी बहुत ज्यादा है तेल अवीव पर हुए ड्रोन अटाक के बाद इसराइल को अपने शेहरों से ज्यादा अपने तेल के कुणों की चिंता सता रही है क्योंकि यहां पर हमला रोपना आसान नहीं होगा जब तेल अवीव में आधी रात तीन बजे हमला हुआ तो धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखेर हुआ क्या सड़कों पर लोग बद हवास हालत में नजर आए इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हो गए दस लोग जक्मी हुए हैं तेल अवीव में अफरा तफरी मच गए ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराइल को बुरी तरह से हिला कर रख दिया लोग सड़कों पर निकल आए साइरन बजने लगे आखिर इसराइल की राजधानी में दुश्मन का ड्रोन कैसे गुस गया कैसे इसराइल का सबसे मजबूट किला आग के शोलों से चकना चूर हो गया तेल अवीव में जहां अटैक हुए वो तेल अवीव का याफा हिलाका है और जस ड्रोन से यमन ने हमला किया उस ड्रोन का नाम भी याफा है लगर तखकीर इस बिदानो ומהממצאים בזירה ובמערכות הצבאיות עולה כמדובר בכלי טייס בלתי מאויש מדגם צימד 3 लाराखतेनो הוא הגיע मतימן अद तल अवीव צימד 3 הוא אמצעי לחימה איראני याफा ड्रोन कि बारे में कहा जारहा है कि ये איראן समिले ड्रोन की नकल इसका असली नाम समथ 3 है इस ड्रोन की रेंज 2000 किलोमिटर है अब इस ड्रोन का रूप देखी जिसनी इसराइल को चौका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए सुएज नहर के उपर से गुजरा नीचे अमेरिका के बड़े-बड़े वार्शिप देखते रह गए कोई उस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया इसके बाद ये ड्रोन धुमत देशागर की तरफ से इसराइल में घुसा इसराइल के बड़े-बड़े रेडार इस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया और फिर तेल अवीव में इस ड्रोन ने अपने टागट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमेटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूथी वी द्रोही इसराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो इसके शहरी इलाके हूँ चाहे वो उसके ओयल रिग्स हों या फिर इसराइल के बंदरगा हूथी वी द्रोहियों के टागट पर इसराइल के जो बड़े बंदरगा हैं उसमें हाइफा और एलाग पोर्ट सब से आगे हैं हाइफा का बंदरगा भूमद्दे की तरफ है जबकि एलाग बंदरगा दक्षन में अकबा की खाड यानि लाल सागर की तरफ खुलता है यमन के इन दोनों पोर्ट पर हमले की ना सिर्फ धंकी आती है बलकि हुथी वी द्रोही इन दोनों पर मिजाइल से हमला भी कर चुके हैं हलाकि इसराइल ने ये डिफेंस सिस्टम के जरिये इन हमलों को नाकाम करने का दावा किया है जिस इसराइल की ड्रोन टेकनॉलिजी ने पूरी दुनिया में नाम कमाया अब उसी इसराइल पर उसके दुश्मन के ड्रोन कहर बनका डूट रहे है इसराइल को बता चल गया है कि इस हमले के पीछ यमन है और वहीं से ड्रोन उड़कर इसराइल तक पहुंचा है इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल ने यमन से बदला ले लिया है और बदला भी बहुत बड़ी तबाही मचा कर लिया है यमन ने तेल अभी पर जोन हमला किया तो इसराइल ने खुदेदा बंदरगाह पर तेल डीपो को टागेट बनाए यही वज़ा है कि यमन के हुथीवे द्रोई अब जबाभी कारवाई में इसराइल की तेल और गैस वाले ठिकानों को टागेट बनाना चाहते है मुमद्य सागर में इसराइल की आयल रिक्स को ड्रोन से टागेट बनाकर यमन के हुथी विद्रोई ये भी साबित करना चाहते हैं कि वो इसराइल की दुख्ती नब्स को दबाना जानते हैं आयल रिक्स पर हमले का मतलब है गैस और तेल की सप्लाई ठप और ये हमले इसराइल की अर्थ बेवस्था को भी बड़ी चोड पहुचाएंगे एक ड्रोन कैसे युद के दाइरे को दस गुना बढ़ा हा सकता है ये यमन के याफ़ ड्रोन ने साबित कर दिया खत्रे की धंटी संयुत राष्ट में भी लगातार बच रही है युद का नया खत्रा किस लेवल पर पहुंच चुका है ये आप युएन से आए अलर्ट को देख कर समझ सकते है याफ़ जैसे ड्रोन से ये मुमकिन है क्योंकि इससे पहले इसराइल का एर डिफेंस नेटवर्क इसे रूकने में नाकाम साबित हुआ है ऐसे कई हत्यार यमन के हुथिवे द्रोई अपनी परेड में दिखाते रहे हैं इन सभी पर एरान की छाप लगी हुई है इस बात से तो एरान भी इंदकार नहीं करता चाहे वो बिलिस्टिक मिसाइल हुँ क्रूज मिसाइल हुई या फैर ड्रून हुथिवे द्रोईयों के पास बहुत से ऐसे हत्यार है जो उसे एरान के जरिये ही मिले हैं यमन के हुथिवे द्रोईयों को एरान का समर्थन इसराइल का दूसरा बड़ा खौफ है इसराइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है क्योंकि हुथिवे द्रोईयों की याफ़ ड्रून ने इसराइल के एर डिफेंस नेटवर्क को खेलोना साबित कर दिया है यही वज़ा है कि तेल अभीब पर अटैक के बाद अमेरिका पहुंचे बिन्यमिन नेतन याहू सीज फायर की बात कर रहे हैं हमास पर बंबारी नहीं बलकि उस पर दबाव डालने की बात कर रहे हैं इस वक्त हमास के कबजे में 120 इसराइली बंधग हैं और इस बात नेतन याहू को काफी फेचैन किया हुआ है नेतन याहू नेतन याहू ने बताने की कोशिश की कि वो बाइडन से इस बारे में जरूर बात करें ताकि हमास पर दबाव बने और 120 इसराइली बंधगों की रहाई मुम्किन हो पाए काजा में बंबारी को लेकर अगर इसराइल को किसी तरफ से कोई खास चुनौती मिले है तो वो लिबनान का मेलीशिया हिस्बुला है और यमन का हुदी विद्रोही गुट है लेकिन इसमें खास बात ये है कि इन दोनों संगठिनों को इरान का पूरा समर्थन उन्हें इरान से फंडिंग भी मिलती ट्रेनिंग भी मिलती और ये बहुत हद तक तहरान के इशारे पर ही अपना ट्रिगर दबाते है इसराइल पर हमास के हमले के नौ महीने पूरे हो चुके है गाजा पर इसराइल के आपरेशन के भी नौ महीने पूरे हो गए है नौ महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला कि युद्ध का एपिसेंटर अब गाजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ साथ यमन और लाल सागर में पौहँच चुका है यमन के तेल गुदाम में लगी आग अब भी जल रही है इसी जगा पर इसराइल के फाइटर जेट्स ने भब गिराए थी और फिर लगा कि जैसे पूरा खुदेदाम बंदर का जलने लगा यमन को भी पता चल गया है कि हुथी विद्रोहियों के हमले के बाद जिस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उस से यद गाजा से निकल कर आब उसकी जमीन पर पहुच गया है अग्दम अलकायान सुहियोनी बास्तिहदाफ मौन अलहदीदा वालमुचात नफ्तिया और अद्मन अल्यान बदनिया यमन का गुसा साथ दूए आजमान पर और यमन की पबलिक इस गुसे का इजहार भी कर रही है गाजा को लेकर पहले आकरोश में अब यमन पर हुआ हमला भी जुड़ चुका है इस से पहले हुथी विद्रोहियों ने इसराइल पर जूण और क्रूज मिजाईल से कई हमले किये लेकिन 19 जुलाई को हुए हमले लाल सागर में मौजूद अमेरिकी जंगी जहाजों से लेकर इसराइल के एर और मिजाईल डिफेंस नेटवक को नाकाम साबित कर दिया है और अब खत्रा इसराइल के तेल के कुऊंगों पर मंडराने लगा है क्योंकि इसराइल भी जानता है कि यमन के बात खोने के लिए कुछ नहीं है और इधर नेतनियाहू और बाइडन के बीच जो भी बात होगी उसमें आरब देशों को लेकर एक बहुत ही खतरनाक फैसला भी हो सकता है सबसे बड़ी बात ये कि इसराइल के नंबर वन दुश्मन इरान को लेकर डोनाल्ड ट्रम के साथी जेरी वेंस ने ऐसा सुझाव दिया जिसे लेकर पस्ट्रिम एशिया ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में युद्ध छिरने का खतरा है देखे रपोर्ट एक तरफ गाजा में इसराइल का नया हमला हुआ है और दूस्री तरफ ने तरफ नेत्याहू और गोला बारूत की डिवान के साथ अमेरिका में मोशुद है गाजा में इसराइल के बंबारी से एक ही दिन में करीब सो लोगों की मौत हो चुकी है तीन सौ से ज़ादा घायल है ये गाजा में सबसे अखोनी दिनों में से एक साविट हुआ है गाजा के खान यूनिस इलाके में ना सिर्फ इसरेली वायू सेना ने बंबारी की यहां पर इसरेली चैंक मारकवा ने भी अंधा दून गोले बरसाए और नतीज़े आपके सामने है अपने परिवार के कई लोगों को खोने वाले एहमद समूर लाशों को उठा उठा कर ठक चुके हैं इसरेल ने जब हमला किया तो एक चार मंजिला इमारत पूरी तरह ठह गई एहमद समूर का घर इसी इमारत में था गाजा के नासिर मेडिकल कॉमपलेक्स में एक साथ खरीब दोसोग है लोगों को पहुंचाया किया बहुत सलुक मर्शुके थे लगिन उनके रिश्टदारों को उमीद थे किसांस बाकी ये तस्वीरे बता रही है कि एक तरफ गाजा में तबाही जारी है लेकि दूसरी तरफ अमेरिका में नेतर्याहो को घेरने की कोशिश भी जारी है फॉइट हाउस के खरे भी ये लोग नेतर्याहो का विरोध करने पहुचे हैं ये गाजा में हजारों लोगों की मौत पर बाइडन प्रशासन को जगाना चाहते हैं ये इसरेल को जारी बम और गोला बारूत की सप्लाई रुकना चाहते हैं ये सब एक प्रदर्शन का हिस्सा है ये वेक्ती आँखों पर पट्टी बांधे और हत्कडी लगाये हुए खड़ा है छिक वैसे ही जैसे इसरेल गाजा और विस्ट बैंक में हजारों लोगों को गिरखतार कर चुका है गाजा में तबाही रुपने का नाम नहीं ले रही गाजा में नौ महीनों से जारी बंबारी में 49,000 लोगों की मौत हुचकी है 90,000 लोग गायल हुए सैक्डों हजारों लाशें मलबे में दबी हुई है नया तना विस्ट बैंक में भी फैल गया है जहां इसरेली सेना की गुलीबारी में फिलिस्तीन के पांच लोगों की मौत हुई है इसरेल का दावा है कि इनमें हमास और फत्तव गुड के लोग थे इसरेल का ये हमला विस्ट बैंक में तुलकर्म इलाके में हुआ गाजा और विस्ट बैंक दोनों जगे इस तवाही के बीच अमेरिका से एक बहुती खतरनाक आइडिया सुझाया गया है जो पूरे पश्वम एशिया को ऐसे युद में जोग सकती है जिसके बाद तीस तरह विश्व युद शुरू हो जाएगा इस बात की पूरी गैरेंटी है अमेरिका में ओहायो की सिरेटर और डोनल्ल टरम्प के रनिंग मेट जेडी विंस जो रिपबलिंगन पार्टी के वॉइस प्रेसिडेंट के कटिडेट के रुप में हो रहे हैं जेडी विंस ने कहा है कि एरान के खिलाफ बाकी अरब देश एक जूट हो जाए जेडी विंस अरब वर्ल्ड के सुन्नी बहुल देशों को एक फ्रंट बनाने का सुछा हो दिया है क्योंकि एरान श्यूआ बहुल देश है यानि साफ है कि अमेरिका के एक पाउरफूल लिडर इस वक्त अरव वर्ल्ड को धर्म और संपरदाएक बीच बाटना चाहता है जेडी विंस ने कहा कि इसरेल को बचाने के लिए जो बाइडन ने जो कुछ नहीं किया है और ना ही इरान को कंजोर करने के लिए उनकी सरकार कुछ ठोस कर पाई है अमेरिका की तरफ से पशिम एशिया में नई गुटबाजी तैयार करने के बीच चीन ने बहुत बड़ा बयान दे दिया है सुएक राश्त सुरक्षा परिशद में चीन ने कहा है कि टू स्टेट वाला उपाई जो ज़रूरी है यानि इस्राइल भी देश रहे और फिलिस्टीन भी देश बने ये ऐसा सुझाओ है जिसका समर्थन भारत भी करता है यही पूरे पश्शम एशिया में स्थाई शाई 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 चायम करने के लिए सबसे बहतर तरीका मना चाता है जिसकर इस्राइल राशिक नही है जब गाजा में बंबारी शाल ही है और नेतनियाहू अमेरिका से बम और हत्यार की डिमांड करने पहुँचे हैं तब बिजिंग में हुई एक मीटिंग ने इस्राइल के माते पर लखी रेखिशती है वज़ा है चीन के विदेश मंत्री से फिलिस्तीन के अलग अलग गुटों की मुलाखाद इस मीटिंग में हमास वारा फता दोनों गुट के निदा शामिल हुए खबर ये है के फिलिस्तीन के चौदा को टिस बात पर राजी हुए हैं के पिलो यानि फिलिस्तीन लिबरेशन और्गनाइजेशन पूरे फिलिस्तीन के लोगों का सही प्रतिनी हित्त करता है जहां अमेरिका फिल हुए है वहां चिन बाजीमारी है साओदी अरब और इरान के बीच दोस्ती कराने के बाद चिन इसरेल और फिलिस्तीन के बीच थाई हल निकालने में जुट गया है चिन अब डिल मेकर बनना चाहता है लेकिन इन तस्वीरों के बीच अगला एक हफता गाजा में चल रहे युद्ध के लिए बहुत एहम होने वाला है जुलाई के अन तक अगर ये युद्ध रुकता हुआ नजर नहीं आया तो समझ लिजिए कि फिर ये युद्ध पूरी तरह आउटर कंचोर हो जाएगा अराँ